आज हम सीखेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के एक मापक माध्यक के बारे में। पिछले वीडियो में हमने देखा कि प्रेक्षणों के योग को प्रेक्षणों की संख्या से भाग देकर हमें माध्य यानी मीन प्राप्त होता है। माध्य की तरह माध्यक यानी मीडियन भी केंद्रीय प्रवृत्ति का एक मापक है। आंकड़ों को आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर या अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में व्यवस्थित करने के बाद सबसे मध्य यानी बीचों बीच आने वाला प्रेक्षण इन आंकड़ों का माध्यक कहलाता है। यदि हमें n प्रेक्षण दिए गए हो, तब हम इन्हें आरोही क्रम या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करते हैं। यदि n एक विषम संख्या यानी ऑड नंबर होगी तो इन प्रेक्षणों में कोष्ठक में n धन एक विभाजित दोवा प्रेक्षण माध्यक कहलाता है। लेकिन यदि n एक सम संख्या यानी इवन नंबर होगी तो माध्यक n बटे दोवे और कोष्ठक में n बटे दो धन एकवें प्रेक्षण का माध्य होता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए किसी शहर के विभिन्न होटलों में रहने का एक दिन का किराया रुपयों में इस प्रकार है। चलिए इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। यहाँ प्रेक्षणों की संख्या 9 है, जो कि एक विषम संख्या है। इसलिए आरोही क्रम में व्यवस्थित किए गए इन आंकड़ों का माध्यक नौ धन एक बटे दोवा यानी पांचवा प्रेक्षण होगा, यानी कि 500 होगा। मान लीजिए उसी शहर में एक नया होटल शुरू हुआ, जिसका एक दिन के रहने का किराया 800 रुपए है। अब यहाँ सभी संख्याओं को आरोही क्रम में इस प्रकार व्यवस्थित कर सकते हैं। इस स्थिति में प्रेक्षणों की संख्या 10 होगी, जो कि एक सम संख्या है। ऐसी स्थिति में हम 10 बटे दो यानी पांचवें और 10 बटे दो धन एक यानी छठवें प्रेक्षण का माध्य प्राप्त करते हैं, जो होगा 525। माध्यक आंकड़ों में बीचों बीच की संख्या होती है, इसलिए वह आंकड़ों को दो बराबर हिस्सों में बांटती है। एक अर्ध भाग में वे प्रेक्षण होते हैं जिनके मान माध्यक के बराबर या उससे कम होते हैं, तथा दूसरे अर्ध भाग में वे प्रेक्षण होते हैं जिनके मान माध्यक के बराबर या उससे अधिक होते हैं। अब चलिए माध्यक की कुछ विशेषताओं को समझें।
आंकड़ों के इन दो समूहों को देखिए। पहले समूह का माध्य होगा 16, जो कि एक उत्तम प्रतिनिधि मान है। दूसरे समूह में एक प्रेक्षण के अलावा सभी प्रेक्षण पहले समूह के प्रेक्षणों के समान है, लेकिन वह एक प्रेक्षण अन्य प्रेक्षणों की तुलना में अत्यधिक बड़ा है। इस स्थिति में माध्य होगा 27, जो कि एक उत्तम प्रतिनिधि मान नहीं कहा जा सकता। लेकिन यह दोनों समूहों में आंकड़ों का माध्यक 16 है। चूँकि प्रत्येक समूह में ज़्यादातर प्रेक्षणों का मान 16 के आसपास है, इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों स्थितियों में 16 एक उत्तम प्रतिनिधि मान है। इस तरह से उस स्थिति में जब आंकड़ों में चरम मान अत्यधिक बड़ा या अत्यधिक छोटा होता है, माध्य की तुलना में माध्यक बेहतर विकल्प है। इसी के साथ दोनों समूहों को देखकर हमें यह भी ज्ञात होता है कि यदि चरम मान में परिवर्तन होता है तो इससे माध्यक पर प्रभाव नहीं होता। इसका अर्थ यह है कि माध्यक चरम मानों के प्रति अधिक संवेदनशील नहीं होता। माध्यक आंकड़ों के सटीक मानों को ध्यान में नहीं लेता। इस तरह से वह आंकड़ों में दी गई संपूर्ण सूचना का प्रयोग नहीं करता। माध्य सांख्यिकी में गणना करने में सहायता करता है, लेकिन माध्यक इसमें सहायता नहीं करता। इस कारण माध्यक के उपयोग सीमित है। तो आज हमने सीखा केंद्रीय प्रवृत्ति के एक मापक माध्यक के बारे में। अगले वीडियो में सीखेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के एक अन्य मापक बहुलक के बारे में। में।